प्रगति के सोपान कार्यक्रम में सभी श्रोताओं का स्वागत है। श्रोताओं, प्रगति के सोपान कार्यक्रम में आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में और बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं ICFAI यूनिवर्सिटी रायपुर के साइंस एंड टेक्नोलॉजी के head of department doctor Animesh Sharma ji. तो अनिमेश जी, प्रगति के सोपान कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, नमस्कार आपको और आप सभी श्रोताओं को।
तो अनिमेश जी, सबसे पहले कार्यक्रम में हम ये जानना चाहेंगे कि ये जो डिजिटल इंडिया कार्यक्रम क्या है और इसका क्या उद्देश्य है?
जी, डिजिटल इंडिया मिशन मुख्य रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में हाई स्पीड इंटरनेट नेटवर्क प्रदान करने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक पहल है।
जी।
इसे 1 जुलाई 2015 को make in India, Bharatmala, Sagarmala और स्टार्टअप इंडिया जैसे विभिन्न नामों के साथ कई और भी सरकारी योजनाओं के लाभ हेतु लॉन्च किया गया था और इसके द्वारा देश के विभिन्न क्षेत्रों में सरकारी सेवाएँ आसानी से पहुँच सकेंगे।
हम्म।
इसका मुख्य उद्देश्य भारत को डिजिटल रूप से सशक्त समाज और ज्ञान पर आधारित अर्थव्यवस्था में बदलना है। हम बात करें उद्देश्यों की तो डिजिटल इंडिया मिशन तीन मुख्य उद्देश्यों पर आधारित है।
जी।
डिजिटल अवसंरचना का विकास, अर्थात नागरिकों को एक बुनियादी डिजिटल ढांचा प्रदान किया जाए, जैसे कि इंटरनेट कनेक्टिविटी, चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो या शहरी इलाका, हर जगह हाई स्पीड इंटरनेट पहुंचाना इस मिशन का सर्व महत्वपूर्ण हिस्सा है।
जी।
ई गवर्नेंस और सेवाओं की डिजिटल डिलीवरी, इसका उद्देश्य सरकार की सेवाओं को सुलभ और पारदर्शी बनाना है।
हम्म।
प्रत्येक नागरिक घर बैठे ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से शासकीय सेवाओं, योजनाओं और दस्तावेजों तक पहुँच सकते हैं। जैसे कि हम जानते ही हैं आज के युग में आधार, पैन कार्ड, पासपोर्ट और गैस सब्सिडी जैसी सेवाएँ ऑनलाइन हो चुकी हैं।
हम्म।
इसके अलावा डिजिटल साक्षरता और नागरिक सशक्तिकरण भी एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। इस पहल के अंतर्गत देश के नागरिकों को डिजिटल तकनीक का उपयोग सिखाया जा रहा है ताकि वे न केवल सरकारी सेवाओं का उपयोग कर सकें बल्कि डिजिटल मंचों पर अपनी भागीदारी भी बढ़ा सकें। इसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा दिया जा रहा है।
हम्म।
व्यापक उद्देश्य के रूप में देखें तो भारत के नागरिक इंटरनेट और डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी बने रहे हैं। यह मिशन डिजिटल इंडिया के माध्यम से सुधार, परिवर्तन और समावेश की दिशा में एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है।
बहुत अच्छी बात अभी आपने बताई है। तो डॉक्टर अनिमेश शर्मा जी, हम अब कार्यक्रम में ये जानना चाहेंगे कि डिजिटल इंडिया में हम देखा है तो अभी तक क्या डिजिटल हो पाया है?
जी, ये बहुत ही एक प्रासंगिक सवाल है। डिजिटल इंडिया मिशन के अंतर्गत कई क्षेत्रों में डिजिटल परिवर्तन संभव हो चुका है और देश में एक नया डिजिटल युग देखा जा सकता है।
जी।
प्रमुख कुछ क्षेत्रों की बात करें, देखें तो ई गवर्नेंस और सरकारी सेवाओं की बात करें, आज भारत में अधिकांश सरकारी सेवाएँ ऑनलाइन पोर्टल पर उपलब्ध हैं। चाहे आपको आधार कार्ड बनवाना हो, पासपोर्ट के लिए आपको आवेदन करना हो या फिर टैक्स रिटर्न जैसी महत्वपूर्ण सेवाओं को फाइल करना हो, ये सभी काम घर बैठे ही हो सकते हैं। इसके अलावा डिजिटल लॉकर जैसी सेवाएँ भी नागरिकों को उनके महत्वपूर्ण दस्तावेजों को सुरक्षित रखने, उन्हें साझा करने की सुविधा देती है। सरकारी योजनाओं को सीधे बैंक खातों में सब्सिडी ट्रांसफर भी डिजिटल माध्यम से अब संभव हो चुका है। इसके अलावा बात करें डिजिटल भुगतान की, तो सबसे बड़ा बदलाव जो आम जनता ने महसूस किया है वो है डिजिटल भुगतान का प्रचलन।
जी।
यूपीआई ऐप के जरिए जैसे पैसे ट्रांसफर करना बेहद आसान हो गया है और यहाँ तक कि छोटे दुकानदार और रेहड़ी पटरी वाले भी अब क्यूआर कोड से पेमेंट स्वीकार कर रहे हैं और इसके चलते कैशलेस अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिला है और व्यापारिक लेन देन में महत्वपूर्ण पारदर्शिता आई है। शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में देखें तो डिजिटल इंडिया ने ऑनलाइन शिक्षा को भी नए आयाम दिए हैं। कई सरकारी और निजी शिक्षण संस्थाओं ने ई लर्निंग प्लेटफॉर्म विकसित किए हैं, जिससे सभी छात्रों को घर बैठे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल पाए। टेलीमेडिसिन सेवाएँ भी अब ग्रामीण और दूरस्थ इलाकों तक पहुँच रही हैं, जिससे डॉक्टरों से परामर्श और चिकित्सा सेवाएँ डिजिटल रूप से भी ली जा सकती हैं। ग्राम पंचायतों और ग्रामीण विकास की तरफ बात करें तो डिजिटल इंडिया के तहत अब लगभग सभी ग्राम पंचायतों को हाई स्पीड इंटरनेट से जोड़ा जा चुका है। इससे ग्रामीण क्षेत्रों में सरकारी योजनाओं की जानकारी और लाभ तेजी से पहुँच रहे हैं। कुल मिलाकर हम देखें तो डिजिटल इंडिया ने गवर्नेंस, भुगतान, शिक्षा और स्वास्थ्य जैसी महत्वपूर्ण सेवाओं को डिजिटल बना दिया है। हम अनुभव करते हैं कि इससे हर नागरिक के जीवन में एक बहुत महत्वपूर्ण और बड़ा बदलाव आया है।
अनिमेश जी, हम बात करें अब अर्बन एरियाज़ और रूरल एरियाज़ में, तो यहाँ पर जो है डिजिटल इंडिया का जो कार्य अलग अलग हो सकता है, तो इसके संदर्भ में डिजिटल इंडिया का ना अर्बन एरिया में और रूरल एरिया में क्या अभी तक महत्वपूर्ण विकास का कार्य हो पाए हैं?
जी बिल्कुल, शहरी एरिया और ग्रामीण क्षेत्रों की हम बात करें तो डिजिटल इंडिया मिशन ने इन दोनों क्षेत्रों में काफ़ी बड़े पैमाने पर परिवर्तन किए हैं। जैसे डिजिटल इंडिया के माध्यम से कई प्रमुख क्षेत्रों के तकनीकी सुधार की हम बात करें तो जैसा हमने कहा कि भाई डिजिटल भुगतान, यूपीआई, मोबाइल वॉलेट और नेट बैंकिंग जैसी सेवाओं का इस्तेमाल बहुत तेज़ी से बढ़ा है और लगभग आप आज देख पा रहे हैं कि प्रत्येक दुकान में, मॉल में, रेस्टोरेंट में आप कैशलेस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।
तो इस प्रकार व्यापारिक लेन देन में पूर्णतः पारदर्शिता और गति आई है।
हम्म।
ई गवर्नेंस की हम बात करें तो शहरी क्षेत्रों में लोग आज विभिन्न शासकीय सेवाओं का लाभ घर बैठे उठा पा रहे हैं। पैन कार्ड की बात करें हम, आधार अपडेशन की बात करें, पासपोर्ट आवेदन, इस प्रकार की सभी सुविधाएँ पूर्ण रूपेण ऑनलाइन हो चुकी हैं, जिससे नागरिकों का समय और उनकी प्रयास दोनों में बचत हो रही है। स्मार्ट सिटी पहल की हम बात करें, शहरी क्षेत्रों की यदि हम बात करें तो डिजिटल इंडिया के तहत स्मार्ट सिटी मिशन भी शहरी विकास का हिस्सा है। इसमें शहरों को स्मार्ट टेक्नोलॉजी से जोड़कर smart traffic management, health care, administration जैसी सुविधाएँ उनको दी जा रही हैं। इससे भारत की अर्थव्यवस्था और विकास तेजी से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में भी डिजिटल इंडिया ने काफ़ी बदलाव किए हैं। जैसे सामान्य रूप से बात करें तो आपने गौर किया ही होगा कि इंटरनेट कनेक्टिविटी, पहले जहां ग्रामीण क्षेत्रों में इंटरनेट की बहुत पहुंच बेहद कम थी, अब भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत गांवों तक हाई स्पीड ब्रॉडबैंड इंटरनेट पहुंचाया जा रहा है। इससे ग्रामीण नागरिकों को सरकारी सेवाओं तक पहुंच मिली है और वे भी डिजिटल रूप से सशक्त हो रहे हैं।
जी।
शिक्षा की बात करें तो गांवों में अब ई लर्निंग प्लेटफॉर्म और ऑनलाइन कोर्सेज के माध्यम से छात्रों को घर बैठे अच्छी शिक्षा मिल पाना संभव हो चुका है। मोबाइल और इंटरनेट के माध्यम से अब ग्रामीण क्षेत्र के छात्र भी शहरों की तरह ही अत्याधुनिक शिक्षा का लाभ उठा पा रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में भी डिजिटल बैंकिंग के माध्यम से लोगों को अब बैंकों के चक्कर नहीं काटने पड़ते। आधार कार्ड और मोबाइल बैंकिंग के जरिए किसान और छोटे व्यापारी भी अब सीधे ही अपने बैंक खातों से लेन देन कर पा रहे हैं। दूर दराज के गांवों में स्वास्थ्य को लेकर यदि हम बात करें तो डिजिटल हेल्थ सेवा और टेलीमेडिसिन जैसी सुविधाएं पहुंचाई जा रही हैं, जिससे ग्रामीण इलाकों के लोग बड़े शहरों के विशेषज्ञ डॉक्टरों से परामर्श ले सकते हैं। तो इस प्रकार कुल मिलाकर देखें तो डिजिटल इंडिया ने शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र दोनों में तकनीकी रूप से बदलाव किया है और तकनीकी रूप से उनको सशक्त किया है।
तो डॉक्टर अनिमेश शर्मा जी, हम बात कर रहे हैं डिजिटल इंडिया की, तो हम किस तरह डिजिटल इंडिया से अपने कार्यों को आसान बना सकते हैं, या दूसरी तौर पे कहें तो डिजिटल इंडिया ने कैसे हमारे कार्यों को आसान और सुगम बना दिया है?
जी, यह सवाल बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि डिजिटल इंडिया मिशन का उद्देश्य ही हमारे रोजमर्रा के कामों को आसान, तेज, सुलभ बनाना था।
हम्म।
हम किस तरह से अपने जीवन के विभिन्न कार्यों को सरल बना पाएं, यही इसका प्रमुख उद्देश्य था। अब डिजिटल भुगतान को ही लीजिए।
हम्म।
आजकल हम छोटे बड़े सभी तरह के भुगतान ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से कर सकते हैं।
जी।
इससे न तो केवल भुगतान प्रक्रिया सरल होती है, बल्कि कैश लेकर घूमने की परेशानी भी खत्म हो जाती है।
हम्म।
चाहे घर के किराने का सामान खरीदना हो, आपको बिजली का बिल भरना हो या फिर किसी को पैसे ट्रांसफ़र करने हो, कुछ ही सेकंडों में यह सारे कार्य किए जा सकते हैं। ऑनलाइन सरकारी सेवाओं को देखें तो डिजिटल इंडिया ने ई गवर्नेंस को बढ़ावा दिया है, जिससे आप सरकारी सेवाओं को अब ऑनलाइन पोर्टल पर आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। उदाहरण के लिए पासपोर्ट बनाना हो, पैन कार्ड बनाना हो, ड्राइविंग लाइसेंस और आधार कार्ड से जुड़ी सेवाओं की ज़रूरत हो, अब पूरी तरह से यह डिजिटल हो चुकी है। शासकीय योजनाओं का लाभ उठाना, उनकी जानकारी प्राप्त करना अब घर बैठे संभव है। शिक्षा की बात करें तो यदि आप अपनी स्किल्स को बढ़ाना चाहते हैं या कोई नई चीज़ सीखना चाहते हैं तो डिजिटल इंडिया के तहत कई ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म और विभिन्न वेबिनार्स उपलब्ध हैं। स्वयं, दीक्षा और अन्य ई लर्निंग पोर्टल्स पर विभिन्न कोर्सेज आप कर सकते हैं जो कि बिल्कुल मुफ्त या बहुत कम शुल्क पर उपलब्ध हैं और शासन के द्वारा इन सभी को पूर्ण रूपेण बढ़ावा भी समय समय पर दिया जा रहा है। स्वास्थ्य सेवाओं के बारे में आज सभी लोग जागरूक हो गए हैं, तो अब आप टेलीमेडिसिन सेवाओं के जरिए ऑनलाइन ही डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं। घर बैठे ही ई संजीवनी जैसी सेवाएं ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में स्वास्थ्य परामर्श को सुगम बना रही हैं। ऑनलाइन रिपोर्ट्स और डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड्स भी अब आप आसानी से एक्सेस किए जा सकते हैं। एक महत्वपूर्ण बात है दस्तावेजों का प्रबंधन।
हम्म, हम्म।
तो डिजिटल लॉकर के माध्यम से आप अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज जैसे आप अपनी मार्कशीट, विभिन्न सर्टिफिकेट्स, पासपोर्ट और अन्य दस्तावेजों को ऑनलाइन सुरक्षित रख सकते हैं।
जी।
किसानों की बात करें तो किसानों के लिए डिजिटल इंडिया में बहुत प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध कराई गई हैं।
हम्म।
अब किसान ई नाम प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपने उत्पाद को सीधे ही बाजार में बेच सकते हैं। इसके अलावा पीएम किसान जैसी योजनाओं के तहत उन्हें सीधे बैंक खातों में सब्सिडी मिल रही है। तो आज हम देखें कि डिजिटल इंडिया ने हमारे रोज़मर्रा के जीवन के कामों को कितना सरल, तेज और सुविधाजनक बना दिया है, जिससे आम नागरिक अपने समय और संसाधनों की बचत कर पा रहे हैं।
जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। डॉक्टर अनिमेश जी, कार्यक्रम में ये जानना चाहेंगे कि ये जो डिजिटल इंडिया भारत सरकार द्वारा ये चलाई जा रही है, जिससे जो हमारे जीवन के ज़रूरी जो कार्य हैं हम कंप्यूटर के ज़रिए कर रहे हैं, तो इसका दूरगामी परिणाम क्या हो सकता है?
जी बिल्कुल, यह सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण और समसामयिक है, क्योंकि यह मिशन सिर्फ एक वर्तमान पहल नहीं है, बल्कि इसकी शुरुआत ही दूरगामी प्रभाव को देखते हुए और आने वाले दशकों तक महसूस किए जाने के लिए ही इसकी शुरुआत हुई है। पहले बात करें आर्थिक प्रगति और समावेश की, तो डिजिटल इंडिया का सबसे बड़ा दूरगामी परिणाम होगा आर्थिक सशक्तिकरण। जब भारत के प्रत्येक नागरिक को डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए आर्थिक लेन देन और सरकारी सेवाओं तक पहुंच होगी, तब देश की अर्थव्यवस्था में समग्र विकास होगा। डिजिटल भुगतान, कैशलेस इकोनॉमी और ऑनलाइन सेवाओं से व्यापार में पारदर्शिता आएगी, जिससे भारत की अर्थव्यवस्था और मजबूत और सुदृढ़ होगी। समान अवसरों के सृजन की हम बात करें तो आप पाएंगे कि डिजिटल इंडिया का प्रमुख लक्ष्य डिजिटल साक्षरता को बढ़ाना और इसके लिए कंप्यूटर शिक्षा को प्रोत्साहित करते हुए, कंप्यूटर शिक्षा इसकी पहली सीढ़ी है। जब लोग कंप्यूटर और इंटरनेट का सही इस्तेमाल करना सीख जाते हैं तो वे सरकारी योजनाओं, डिजिटल भुगतान और अन्य सेवाओं का लाभ आसानी से उठा सकते हैं। यह सिर्फ बड़े शहरों तक सीमित नहीं है, बल्कि ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के लिए भी यह बेहद ही आवश्यक है, ताकि डिजिटल सुविधाओं का लाभ वे उठा सकें। डिजिटल इंडिया के तहत ई गवर्नेंस को व्यापक रूप से लागू किया जा रहा है। आज लगभग हर सरकारी सेवा जैसे Aadhaar card, PAN card, ration card और पासपोर्ट इत्यादि ऑनलाइन हो चुकी हैं। इन सेवाओं का उपयोग तभी संभव हो सकता है जब लोग कंप्यूटर और इंटरनेट का भली भांति उपयोग करना जानें। इसलिए कंप्यूटर शिक्षा एक आवश्यक साधन बन जाती है ताकि लोग डिजिटल प्लेटफॉर्म का सही ढंग से इस्तेमाल कर सकें और सभी शासकीय सेवाओं का लाभ उन्हें प्राप्त हो सके। आज के दौर में अधिकतर नौकरियों में कंप्यूटर स्किल्स की आवश्यकता होती है, चाहे आप किसी भी सरकारी विभाग में काम करना चाहते हो या निजी क्षेत्र में, कंप्यूटर ज्ञान के बिना कुछ भी संभव नहीं है। डिजिटल इंडिया के तहत स्टार्टअप्स, ई कॉमर्स और फ्रीलांसिंग के नए अवसर पैदा हो रहे हैं, जिनमें कंप्यूटर शिक्षा एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। कंप्यूटर शिक्षा से न केवल युवाओं को रोजगार के नए अवसर मिलते हैं, बल्कि वे उद्यमिता के नए रास्ते भी खोज सकते हैं। डिजिटल इंडिया के चलते ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म की संख्या लगातार बढ़ रही है। शासन के द्वारा भी इसको बढ़ावा दिया जा रहा है। इससे स्किल डेवलपमेंट और लाइफ लॉन्ग लर्निंग की दिशा में भी प्रगति होगी। कंप्यूटर शिक्षा का एक और महत्वपूर्ण पहलू है साइबर सुरक्षा। डिजिटल इंडिया के साथ साथ डिजिटल सुरक्षा की चुनौतियां भी लगातार बढ़ी हैं। कंप्यूटर शिक्षा के जरिए लोग अपने डेटा को सुरक्षित रखना और ऑनलाइन धोखाधड़ी से बचने हेतु साधन जुटा सकते हैं। ग्रामीण इलाकों में भी कंप्यूटर शिक्षा बेहद महत्वपूर्ण है, ताकि किसान और छोटे व्यापारी भी डिजिटल प्लेटफॉर्म का उपयोग करके बेहतर बाजार दरों पर अपने उत्पाद बेच सकें।
जी जी।
इससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था में भी बड़ा सुधार देखने को मिल सकता है।
श्रोताओं, प्रगति की सोपान कार्यक्रम में अभी हम बात कर रहे थे डिजिटल इंडिया मिशन विषय पर ICFAI यूनिवर्सिटी रायपुर के साइंस एंड टेक्नोलॉजी विभाग के हेड डॉक्टर अनिमेश शर्मा जी से। तो अ, अनिमेश जी, अ, प्रगति के सोपान कार्यक्रम में आपने हमारे श्रोताओं को डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में जो जानकारी दी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपने मुझे इस कार्यक्रम में अपनी बात सभी श्रोताओं के समक्ष रखने का अवसर प्रदान किया। आपका और आकाशवाणी परिवार का बहुत बहुत धन्यवाद।